आपने लंबा संगर्ष किया और अब संसत का रास्ता खुल गया है आपके राजनीतिक जीवन में यह पड़ाव है या मन्जिल अबीतों में शुरू भी नहीं वह हूँ अबीसे आप मनज़िस दोडने लगे हैं मनज़िल तो बहुत दूर है मनज़िल तो है बहुजन मापूर्पोरसो का सपना जो है उसको पूरा करना मनज़िल है अबीतों मैंने उसकी एक इट लगाई है जहां बावा साभ अमेडकर न कि वहां से एक इंट लगी अभी अभी तो इसमें कई सो इंट लगनी बाकि इस देश में बहुजान राज आएगा हकवंचिस समाज के लोग का की पार्टी सत्ता में आएगी और उनके जर्ये उनके जीवन में बदलाव होगा जो आजादी के बाद अब तक नहीं हुआ वो हो सबस्क्राइब गाज़ा होगा है हिस्सार ने वहरत के मैं अगया की आपके दिशा क्या होगी कर आखि ज़ो है अम्बिटकर वादियों के तेवर हैं ये जैभीम, जै मंडल, जै जोहार वालों के तेवर ये बदलते नहीं है ये तेवर मिठ तो सकते हैं समय के साथ जब हमी नहीं रहेंगे तो तेवर नहीं रहेंगे लेकिन जब तक हमें तब तक तो तो तेवर रहेंगे सर और तेवर रह करने के लिए सिर्फ सत्ताम बैठे लोग लोग भी बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं लेकिन आज मेरी किसी से सिकायत थी जब टाइम्स मैगजीन मेरा नाम आया था तो मेरे उपर जम्यदारी थी कि मैं इस बात को साबित करूं तो बहुत लोगों ने मेरा मजाग उड़ाया कोई कहता था मैं परफशत का चुनाओं जी सकता कोई कहता मैं परधान लेकिन जबकि यह आज बहुत सारा जिला 소पर आज उयंस से थे जो बहुत कम वोटों से हारे कुछ पांच जार से कुछ साथ जार कुछ ग्यारा जार से और दसों से ज्यादा हम दूसरे नंबर पे दे लेकिन किसी ने हमारा संखर्श नहीं देगा सब लोग सोते थे कि रिजल्ट आएगा तो माना जाएगा अजार समाज पाट्टी और तेवर हमेशा वो ही रहेंगे जुल्म के खिलाब बगावत हैं अन्या कोई करेगा तो उसके खेर नहीं उसके खिलाब रड़ाई लड़ी जाएगी सरकार किसी की हो इस्टेट को ही हो ना है किसी से दोस्ति ना है किस से बैर चंदरशेखर जी उत्रप्रदेश के राजनीती में बहुजन समाज पार्टी की एहम भूमिका रही है दर्श को तक सत्ता तक पहुची है और सत्ता के केंदर में रही है लेकिन अगर हम पिछले कुछ चुनाव को देखें तो प्रदरशन वैसा नहीं रहा है इसी लोग सभ चुनाव में बहुजन समाज पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाई यह बहुत से विशलेशक के मान रहे हैं कि भारतिया राजनीती में दलित पॉलिटिक्स की जो जगा है दलित नेत्रतिव की जगा है वो खाली है क्या है माना जाए कि चंदरशेखर अब उसको भरने के लिए तयार है कि यह साथी आप मुझे बहुत लंबे समय से फॉलू कर रहे हैं कि माने महंजी जितना समाज को दे सकती थी उन्होंने दिया बहुत काम किया उन्होंने कि मैं हमेशा उनका आशिरवास सजोग मुझे मिलता रहा है मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है लेकिन अब समाज भी महसूस कर रहा है कि जितना बहुत करके गई थी वो समाज के लिए प्रयाप्त नहीं है उससे ज्यादा होने की जुरत है और वो तभी संभव है जब उस बात को मजबूती से आगे बढ़ाया जाए दोजार बाइस में समाज नहीं उससे कहा था कि इस बार हम आपके साथ नहीं बहंजी के साथ रहें कि उनको चीपनिश्टर मनाना है समाज को लगता था कि वहन जी जो है आगे बढ़ सकती है उसके बाद कई उप चुना हुए समाज ने मेरे कहीं से वोट दिया फिर विदान सभागे चुना हुए समाज ने मेरे कहीं से वोट दिया राइस्थान और मद्यप्रदेश के और अब लोक सो चुनाओं में भी हम लड़े हैं पहला जहां मैं खुद लड़ा वहां बीस्पी को एक परसेंट वोट मिला आप चेक कर लो मैं जूट नहीं बोलता हूं दूसरी बात हम दूसरा चुनाव लड़े डुमरिया गंज में जो हमने चार दिन पहले फैसला ले जब कि चुनाव बिल्कुल बाइपोल हो कि और मीडिया भी दिखा रह दिखा रहाता और किसी प्रतियासी को दिखाने के रलजजिनी था यह दिखाए फैसे अगर हैं कि आजास समाज पार्टी के लोगों ने जो मेहनत की है और पिछले लंबे समय से भी मारमी के लोगों जो संखर्ष किया है वो लोग के दिलों में उसको जखा बना ली अश्चीजार वोट कम वोट नहीं होता कि आप सोचे कि अगर हम सभी सिटों पर चुनाव लड़ते और अपना जो बेस वोट है संगठन का उसको ले जाते तो इंडिया एलाइन्स कम से कम हम 3000 अग्रदेश स्य तो वह चाहे मेरा धन्यवाद कर सकते हैं लेकिन मैं उनको कोई बात धेन नहीं कर रहा हो मैं अपनी डूटू ओकी जो सविद्धान के पड़ते मेरी जिम्मीदारी है जो ।्यू देश के पड़ते मेरी जाती के चसमें देखके दलित नेता पुकारता रहेगा आप जाती विवस्ता के अधार पर मुझे दलित नेता कह रहे हैं तो मैं तम मानूंगा बीबीसी के लोगों को जब वो मोदी जी को उनकी जाती का नेता कहें आमिश्या जी को प्राउल गांदी जी को अखलेश जी को इस चरित्र को मीडिया को बदल लेना चाहिए, कल प्रधान मंत्री जब सविधान को नमन किये तो मुझे एसास हुआ, कि अभी तो एक अमबेड करवादी सविधान सभा में आया, देखिए कैसा बदला हो रहा है, जब आजास समाज पार्टी के जरिए सेक्ड़ों बेड करव बादी आएंगे, तब देखिएगा, हर आदमी सविधान को मानेगा, सविधान के इसाफ चलेगा, जो जैसे आपके आजास समाज पार्टी है, या बी-एस-पी को ही ले लीजिए, कई बार क्या होताज राजनीतिक विश्लेशक हुए हैं, जो टिप्टी करने वाले हैं, अ बादी तो है नहीं, रानी के पेट से तो राजा नी पैदा था लोगतंत्र में, जिसको जनता साथ देती वो ही राजा बन जाता है, काशिराम साथ जब आंदोरन चलाएं, कितनी बी टीम कहीं, लगिन अपनी उंगली पर नचा दिये पुरा लोगतंत्र, जिसको चैप मिस् समय समय पर मेरे जैसे लोग आते रहते हैं, उनकी कुर्सिया हिलाते रहते हैं, अपने लोग को बिठाते रहते हैं, तो हम अपना काम करेंगे, फिर मैं आप से कह रहा हूं, अच्छा आप सोचो, अगर हम दो इस टो पर क्यों लड़े, पर चाही तो भरवाना था ना, बाक क्या दलिस समाज के वोट के वहाई जीते हैं, अगर किसी में हिम्मत हो, तो हाथ खढ़ा करें क कहें, कि हम इनके बेगए जीते हैं, कोई एक आदमी खढ़ा एगर बिना हमारे समर्थन के जीते हो, तो हाथ ख़ढा कर कर देखा, अगली बार देखेंगों जीत जाएगा, व यहां पार्लेमेंट छोड़ोगा असेंबली में भुश गया जिसके अंदर इतने हिम्मत हो हाथ बाग खड़ा करें बताए कि बिना हमारे दल्स पिछड़ों के भी जीता के कोई बिना मुस्लमानों कुर्बानी की जीता को मुझसे उठवा तो यूपिय की जितने लोग चुन कि दलीद पिछड़े आदिवासी मुस्लिम जैन सिक इसाई बोद किसी भी वर्क के बच्चे के साथ अगर कास्ट डिस्क्रमिनेशन होगा जैसे रोहित वैमुला के साथ हुआ जैसे पाइल तडवी के साथ हुआ तो आप यह देख रहे हैं ना उस इंस्ट्यूशन वाले की खैर नहीं है कि किसी भी करमचारी गशरूर्कार चलिट्री त्राइब डिपार्टमेंट में तो इस दृपार्ट में सताने वाले अधिकारी की सब्से कोई जला देता है कुछ कर देता है अब अगर किसने ऐसी गलती की तो उसको जेल में जाने से कोई नी बचा पाएगा चैस सरकार उसके पीछे खड़ी वह आगे खड़ी हो अगर कोई महिलाओ पर सोचन करेगा और सोचेगा कि हमें कोई बचा लेगा तो बच नहीं पाएगा अब आजास समाजपर्टी भीमारमी के लोगों का मनोबल बड़ा हुआ है और आप देखना आने वाले जितने उपचुनाओं है वो सब को पीछे छोड़ते आगे निकलने काम करेंगे अभी आप देखना उत्तर प्रदेश में भी कि विधान साह महरा परतिन्तु छे मेने क के अंदर होगा अभी आप राजनीतिक नतीजों की बात कर रहे थे देश में दो बड़े गडबंधन लड़ रहे थे एंडिये और इंडिया अगर आपको मुका मिला या बाचीत आपकी चल रही हो तो आप किस तरफ जाएंगे हम तो पार्टी के सामाने कारे करता हैं आप के मित रहें पार्टी अपना काम कर रहे हम अपना काम करें हमें नगीना के लोगों चुनके भेजा हैं हम नगीना के लोगों के लिए दिन रात एक करेंगे संघर्स करेंगे और नगीना के लोगों के लिए के हितों में बहतर क्या हो सकता है उसके लिए तमाम जिसकी भी सरक करेंगे सर काम करेंगे हमने देख लिया हम एहराने के लिए विपकस भी बहुत जोर से लगावा था सत्तापक्स तो हमारी लडाई थी हम समझ गये हैं कि हमें अपने लडाई खुदी लड यह हम किरों पर हम उत्ति पर पर हम ने जनता के जनता सारे सारे पर रेंगे और इस लड़ाई को धरातल पे लेके जाएंगे हमकों बैठने के लिए पार्लेमेंट सुड़ाए आएंगे ज़ितने पार्लेमेंट चलेगा यहां रहेंगे उसके पास सड़कों पर रहेंगे अभी जो नतीजा आया है अगर इस पर विस्लेशन करेंए आप इसको कैसे देख रहें हम अपनी पार्टी का विस्लेशन करना है तो भाजपा के भिलकुल खिलाप में होते हैं भाजपा दोसों पार नहीं करते हैं अगर विपक्स जो है स्वार्थी नहां होता अपने अपने से कम मार्जन से जीती है भाजपा तो ठीक है उनको अपनी पार्टी अपने संक्राइब पंजाब में दूर से के सामने लट रहे हैं बंगाल में दूर से के सामने लट रहे हैं और वैसे लाइन से पिछली बार मैंने जब आपका साक्षात कार किया था आपने कहा था मैं बीजेपी के साथ कभी नहीं जाओंगा वो लाइन आज भी बरकरार है अभी धोड़ दिर पहले गए हम प्राइमिस्टर भी भाजपा बनाती तो भी नहीं जाएंगे हम वैचारिक लोग हैं सर राज नोबल पैदा करने के लिए और अपने महापुर्सों के अंदलनों को आगे बढ़ाने के लिए कर रहे हमारी राजनीती ऐसे नहीं कि कॉंगर्स के चालिस मंद्य परदेश के बीस मेंबर टूटे है भाजपा के सरकार बन गई राजिस्तान के बहुत सारे मेंबर ढूंडते प्रियों तक किस तरह से हम सरकार बना लें और हम ऐसे नहीं कि समाजवादी के नोएं मिलने हुए और साब जाकर राज़़सभा हम वोट दिया है भाजपा को हम ऐसे लोग नहीं हैं सर हम बैचारीक लोग हैं और हम विचार की शक्ती से यहां तक पहुँचे हैं और हमारा सकते हैं, इसको छोड़ नहीं सकते हैं, सर.